हाई दोस्तों आपको फिर से सिरbeing ऐ्मारा फार्म लोगी शेयर Rum 4 हम स्लेघ लेका एं हैपई हेल्थ के नाम से सीरप आती है दोस्तों आज की वीडियो में सीरप के बारे में जानेंगे दोस्तों इसका क्या यूज हो था है कुन सी परसानी में डॉक्टर लोग इसको देते हैं क्या परसानी में आप इसको ले सकते हैं दोस्तो सारे बाते जानेंगे इस वीडियो में दोस्तो वीडियो को देखते रहे हैं अंट तक दोस्तो वीडियो सुरू करते हैं बताते हैं सीरप के बारे में क्या इसका यूज हो हैंड कोन कोन से मेलकोस मिला होती है उर तो दोष्ट चलि जानते हैं दोस्तों इसके अंदर काफी सारे से मॉलिक्यू achieving हैं और डोस्तों इसके अमleb बात करें तो दोस्तों आपको यह 177 रुपए की मिल जाएगी यह यानि की 170 रुपे की आप इसको एजिरी पर्चेस कर सकते हैं दोस्तों और जादे कोई इसके रेट या मरपी नहीं होती है दोस्तों और आयोवेदी के जादे कोई साइड़ बैट होते नहीं चलिए इसको अपन करकर दिखा देते हैं फिर इसके यूजिस के वारे में बात कर लेते हैं किसके यूजिस में आप इसको ले सकते हैं कुंगों सी परसानी में आप इस सीरप को पी सकते हैं तो दोस्तों आपको यह सीरप जैसे कि दोस्तों इसके यूजिस के वारे में जान लेते हैं जैसे कि दोस्तों अगर किटनी में स्टोन हो जाती है यानि की पथरी हो सिरप बहुत अच्छी है दोस्तो पत्री को घोलने के लिए यानि की पत्री को किट almondy से निगालने के लिए दोस्तो and urinary track infection भी हो जाता दोस्तो जैसे की urine urine में जलन होती है ये दोस्तो किटनी से रेट कोई भी प्रोब्लम होती है तो दोस्तों आप इस सीरप को पी सकते हैं दोस्तों और इसका सबसे अच्छे रिजल्ट देख गए हैं पत्थरी के लिए दोस्तों अगर किसी भी वुमेन या लेडी के किटनी में स्टोन हैं दोस्तों टैने मन की हैं या फाइव की हैं तो दोस्तों बहुत जल्दी ये पत्थरी को घोल देती है दोस्तों बहुत जल्दी लिकाल देती है इस सीरप के पीने के अनुसार दोस्तों और आप इसको ले सकते हैं असाने से दोस्तों ये प्लास्टिक के कंटेनर में आती है 200 एमल में आपको सीरफ मिलेगी दोस् मद्सलाइसोब और रसामको खाने से पहले ले니ं कि अधे हंस्य काने से घाड सिर्फ काहले हैं और भूसतो बहुत अच्छा क्यूं से रिजर्ट में बाते हों या कुछ पूछना हो तो प्लीस हमारे चैनल पर कमेट करके हम से जरूर पूछें दोस्तो और इस पर डारेटी लिखा होता है दोस्तो फोर किटनी एंड बिलेडर स्टॉन तो दोस्तो आपकी बिलेडर में है या स्टॉन या किटनी में है स्टॉन तो दोस्तो इस पत्री इस आपकी किटनी या विलेटर में स्टोन है तो दोस्तों ये इजली ही निकाल देती है इस स्टोन को इस सीरप को पीने के अनुसार तो दोस्तों आप इस सीरप को सुबा साम इजली ले सकते हैं और इसका जादे कोई बिटर ट्रेस होता नहीं है आप इसको असानी से पी सकते हैं गिलास पानी के साथ कोई दोस्तो आज की वीडियो में इतरी पताना चाहते हैं अगर इस वीडियो को देखकर आपके मन में कोई डाउट हो तो प्ली पर हमारे चैनल को मैंने करके जरूर पूछ separate दोस्तो और कि है अच्छी लगी